तो हाय friend दोस्तों, हमारे YouTube channel MHKS mobile engineer में आपका स्वागत है friend. तो दोस्तों आज है वो हमारा टॉपिक है वो डायोड होगा friend, ठीक है। तो मैं कल वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, तो कुछ ज़रूरी काम था इसलिए। तो friend आज जो मेरा टॉपिक है ये डायोड है, और डायोड में जो हम बताने वाले हैं आज, थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और बिल्कुल समझ लीजिएगा इसको। डायोड बहुत ही अच्छा रोल करता है। लाइट सेक्शन जैसे प्रॉब्लम आता है, लाइट सेक्शन हो क्या काम करता है, लाइट सेक्शन में कैसे काम करता है, उस पर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ। आज जो मेरा टॉपिक है डायोड के ऊपर ही है। तो इसमें मैं बताऊँगा ये जो इसका क्या काम है, वर्किंग क्या है, और प्रोटेक्शन में स्विचिंग और इस मतलब सारा कुछ जो काम है, इंडिकेट किससे करता है, डी से, सर्किट सिंबल, ये मतलब टाइप्स ऑफ डायोड, डायोड कितने प्रकार के होते हैं, normal diode, zener diode, LED diode, और इसका क्या सिंबल होता है, ये सारा कुछ और टेस्टिंग हम इसमें बताने वाले हैं। जो कि भाई कमेंट कर रहे थे कि दूसरे वीडियो में ओपन का मतलब क्या होता है, कैसे चेक करेंगे और शॉर्ट कैसे चेक करेंगे। तो मैं ओपन का नहीं बता पाया था, उसमें शायद कुछ डिस्टर्ब हो गया था, इस वजह से ओपन का नहीं बता पाया था, नहीं शॉर्ट का कैसे आपको चेक करना है, तो वो भी मैं इस टॉपिक में कवर करने वाला हूँ, जो CAPACITOR में मैं नहीं बताया था। तो उसके बाद जो हम बताएंगे सीरीज और पैरेलल में ये डायोड कहाँ लगा हुआ होता है, और लाइट सेक्शन में डायोड जो लगा हुआ तो उसको आप रिप्लेस कर सकते हैं या बाईपास करते हैं, उस पर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ। और ये जीनर डायोड फिक्स वोल्टेज होता है, लिक्विड डायोड का लिक्विड इमिटिंग डायोड होता है। तो सारा कुछ आप देखिए और समझिए इसको, ठीक है। तो सबसे पहला जो मैं बताने वाला हूँ आज, ये देखिए, इसका जो मेन काम होता है डायोड का, एसी टू डीसी को कन्वर्ट करना होता है। एसी करंट को डीसी में डायरेक्ट कन्वर्ट करता है, ठीक है, सबसे फर्स्ट। उसके बाद ये प्रोटेक्शन का काम करता है। जब ये पैरेलल में लगाया जाता है तो ये प्रोटेक्शन का काम करता है, जब सीरीज में लगा होगा ये वाला, ये भी स्विचिंग का काम करता है, ठीक है। स्विचिंग, ये तीन काम है इसका, मेनली तीन काम है। ज़्यादातर काम ये प्रोटेक्शन और एसी टू डीसी कन्वर्ट करने का काम करता है, और ये जो है स्विचिंग का भी काम करता है, ठीक है। यहाँ तक समझ गए होंगे। उसके बाद आता है ये डायोड इंडिकेट किससे किया जाता है, तो डायोड को डी से इंडिकेट किया जाता है। जब आप सर्किट में चेक करेंगे तो इसको डी से दिखाया जाता है। उसके बाद सर्किट सिंबल इसका, जब सर्किट में इसको चेक करेंगे, पढ़ेंगे आप, तो उसमें आपको डायोड को कुछ इस टाइप से दिखाया जाता है। तो इसको आप चेक कर लीजिएगा और ध्यान से देख लीजिएगा। आप जब सर्किट खोलिएगा, मैं सर्किट जब बताऊंगा उसमें आपको ये डायोड आपको देखने को मिलेगा friend, ठीक है। उसके बाद बात आती है ये टाइप्स ऑफ डायोड। डायोड कितने प्रकार के होते हैं, तो नॉर्मली डायोड जो है तीन प्रकार के होते हैं, normal diode, zener diode, LED diode. LED diode देखिए, नॉर्मल डायोड जो कि आपको इस टाइप का सिंबल आपको देखने को मिल जाएगा नॉर्मल डायोड में। और उसके बाद ये देखिए जीनर डायोड का आपको कुछ इस टाइप का सिंबल मिलेगा। और जीनर डायोड को जेड डी से सूचित किया जाता है। जेड डी से आपको सर्किट में जब दिखाया जाएगा तो जेड डी से दिखाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसका जो है फिक्स वोल्टेज होता है। जीनर डायोड का वैल्यू जो होता है फिक्स वोल्टेज होता है। फिक्स वोल्टेज माने क्या, अगर आपका जीनर डायोड कुछ इस टाइप का है, ठीक है, अगर यहाँ से आपका मान लिया जाए, ये देखिए यहाँ से जैसे फाइव वोल्ट हमने इन किया, ठीक है, और उसके बाद इधर मेरा जाना है फिक्स वोल्टेज 3.6 वोल्ट, ठीक है। 3.6 वोल्ट जब है इस डायोड का मान, तो ये जो है इस सारे 5 वोल्ट को यहाँ रोकेगा और उसके बाद आपको 3.6 वोल्टेज आगे दे देगा, या 3.9 का हो, 3.7 कुछ भी हो, जितना वोल्टेज का होगा उतना आगे दे देगा, बाकी इसको इधर ही रोक देगा। तो आप समझ गए होंगे फिक्स वोल्टेज जीनर डायोड क्या होता है। इसको चेक करने के लिए वोल्टेज यहाँ इन करना होता है 5 वोल्ट, उसके बाद हम इसको जीनर डायोड के चेक कर पाएंगे, ठीक है। टेस्टिंग में ये बात चलेगी, बट मैं यहाँ बता देता हूँ। उसके बाद होता है LED diode, liquid emitting diode, इसका फुल फॉर्म होता है लिक्विड इमिटिंग डायोड। उसके बाद आप समझ गए होंगे ये जो एलईडी होता है, एलईडी जो कि लाइट जलता है कीपैड में, ये देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, ये एलईडी इमिटिंग डायोड होता है। इसका भी मैं टेस्टिंग बता दूंगा सारा कुछ, आप वीडियो पे बने रहिए, बट वीडियो मैं ज़्यादा बड़ा नहीं कर रहा हूँ, अब जल्दी जल्दी आपको बताने का टॉपिक मैं कोशिश करता हूँ। तो चलिए वीडियो पे आप बने रहिए और समझिए इसको कहाँ कहाँ से आपको क्या फॉल्ट फाइंडिंग करना। अब जो आता है इसका मेन टेस्टिंग, ठीक है। इसको जब हम चेक करते हैं तो मैं बता दूं फ्रेंड, जब आप मल्टीमीटर को बीप मोड पे रखते हैं, ठीक है, ये देखिए आपको क्या करना है, एक प्रोब को बीप मोड पे ही चेक होगा, कंटिन्यूटी रेंज जिसको डायोड मोड बोला जाता है, ठीक है। आपको दोनों प्रोब को रेड और ब्लैक को दोनों टाइप टच करना है, ठीक है। टच जैसे ही करते हैं तो दोनों साइड आप पलट पलट के लगाते हैं, इस साइड से लगा दिए रेड, इस साइड से ब्लैक, एक रीडिंग आया हमारा, ठीक है। फिर इस साइड से रेड, इस साइड से ब्लैक, मतलब पलट पलट के आप लगाते हैं, एक ही आता है। तो उस कंडीशन में ओपन माना जाता है। एनीबॉडी, कोई भी कंपोनेंट हो, मान लिया जाए आपका डायोड हो या COIL हो या CAPACITOR हो, कोई भी कंपोनेंट हो, अगर दोनों साइड से हम पलट पलट के टच किए, अगर एक ही आ रहा है तो इसका मतलब है कि वो ओपन होगा, ठीक है।
उसके बाद बात आता है शॉर्टिंग का। शॉर्टिंग हम किस तरह से चेक करते हैं, अगर ये डायोड है, दोनों एक साइड से हम जैसे ही लगाए ये बीप दे दिया हमें, फिर हम पलट के भी लगाए तो वो बीप ही देगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। अगर एक साइड से आपको बीप दे रहा है तो वो भी बीप ही देगा, पलट के लगाइए चाहे कुछ भी लगाइए। अगर बीप देता है तो उस कंडीशन में शॉर्ट माना जाता है, ठीक है। अगर बीप देता है तो उस कंडीशन में हम शॉर्ट मानेंगे उसको, ठीक है। तो अब ये डायोड का टेस्टिंग मैं बता दे रहा हूँ। डायोड का टेस्टिंग क्या है कि सबसे पहले आपको एक ये देख लीजिए, आपको टच करना है दोनों साइड से, एक साइड वन, ठीक है, फिर पलट के हम टच करेंगे तो उसके बाद आपको दूसरी साइड आपको 120 ओम से 900 ओम के बीच ही आना चाहिए। अगर कम ज़्यादा आता है, ठीक है, अगर कम ज़्यादा आता है तो ये ओपन लीकेज कुछ भी माना, इसको ओपन नहीं लीकेज मानेंगे। अगर इससे कम आता है या इससे ज़्यादा आता है तो लीकेज मानेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ गए होंगे। फिर से एक बार टेस्टिंग समझ लीजिए, क्योंकि टेस्टिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट करता है। जैसे लाइट सेक्शन में अगर आ गया, अगर वो डायोड ख़राब है, आप कुछ भी कर लीजिएगा, कितना भी क्या कर लीजिएगा, शॉर्ट नहीं बताएगा, बट वो आपका लीकेज होगा तो आपका लाइट नहीं जलेगा फ्रेंड, ठीक है। तो आप इसको समझ लीजिए थोड़ा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैं उस प्रैक्टिकली आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो ये देखिए, सबसे पहले ये दोनों प्रोप है, मैंने इन दोनों प्रोप को एक साथ यहाँ पे टच किया, ठीक है। एक बार जब टच किए हम तो एक आ गया, ठीक है। दूसरी बार जब हम इसको पलट दिए वायर को, जैसे ही हम पलटे मेरा कुछ भी रीडिंग आया, एनीबडी कुछ भी, तो आपको ये ध्यान रखना है कि ना एक सौ बीस, एक सौ बीस ओम से 900 ओम के बीच ही आना चाहिए। अगर कम आता है तो लीकेज हम उसको मानेंगे और उस CAPACITOR को हम चेक, चेंज कर देंगे, ठीक है। यहाँ तक आप समझ गए होंगे। तो चलिए मैं बोर्ड में कुछ टेस्ट करा देता हूँ, ठीक है। सबसे फर्स्ट ये जो है हमारा डायोड आपको दिखा रहा हूँ। वीडियो बहुत ही बड़ा बन जाता है बट मैं कोशिश करता हूँ। ये देखिए, सबसे पहले आपको बीप मोड में, डायोड मोड में यहाँ पे ले जाना है। ये देखिए बीप मोड है, ये, ये वाला बीप मोड और डायोड मोड। जो हमारे वीडियो पहले नहीं देखे हैं तो वो भी आप देख लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट करता है। सारा कंपोनेंट मेरा ख़त्म होने वाला जो है Circuit Diagram चलेगा या जो चले, बट थोड़ा ध्यान दीजिए, हॉट टेस्टिंग कोल्ड टेस्टिंग मैं सारा कुछ बताऊंगा उसमें। तो ये देखिए, ये मेरा चार्जिंग सेक्शन में डायोड ये है, ठीक है। आपको क्या करना है, ये देखिए दोनों साइड हम टच करेंगे इसको, ठीक है। तो ये देखिए, ये जो हमारा कुछ भी नहीं आया, ये प्लस और माइनस दोनों लगाना है आपको, ठीक है। कुछ भी नहीं रीडिंग आया। उसके बाद हम प्लस को उधर लगाते हैं और माइनस को इधर लगाते हैं, ठीक है। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, प्लस माइनस को इधर और प्लस को उधर लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए, जैसे ही हमने लगाया 412 आपको मिल रहा है, आपको नहीं दिखाई दे रहा शायद, मैं देखता हूँ एक मिनट। हाँ, तो ये देखिए, ये देखिए हमारा रीडिंग आ चुका है। इसका मतलब है कि हमारा जो ये है, ये देखिए, इसका मतलब है कि हमारा डायोड ये सही है। फिर से हम पलट के आपको चेक करा दे रहे हैं, उस समय शायद नहीं दिखा था। ये देखिए, कुछ भी नहीं आया। अब फिर से हमारा एक डायोड यहाँ भी है, वो यहाँ भी चेक करते हैं। ये देखिए, हमारा एक बार में 231 रीडिंग आ चुका है, ठीक है। हम इसको पलट के लगाएं फिर वायर को, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए, ये दोनों साइड से सेम रीडिंग दे रहा है। इसका मतलब है कि ये लीकेज हो सकता है, ठीक है। अगर लीकेज होता है तो आप इसको निकाल के चेक कीजिएगा, ठीक है। मैं इसको निकालता हूँ। ये देखिए, हमने ऊपर कर दिया इसको थोड़ा सा और हम यहाँ पे टच करते हैं। हो सकता है इसके सर्किट में लीकेज हो, बट इस पे भी उसी कारण दिखा रहा हो। ये देखिए, हम यहाँ पे टच किए हैं, ये देखिए यहाँ कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है, ठीक है। फिर हम रेड प्रोब को नीचे कर देते हैं, और सॉरी रेड प्रोब को ऊपर करेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पे टच किया, ठीक है। उसके बाद ये देखिए, ऊपर हम जब टच करते हैं हमारा कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है। शायद एक मिनट, अभी आया था, ये शायद लग रहा है यहाँ से टूट गया, इसके वजह से ये रीडिंग नहीं दे रहा है। तो आपको निकाल के चेक करना है उसको, जब ये रीडिंग आए उस टाइप का कुछ, ठीक है। ये शायद यहाँ से टूटा हुआ इस वजह से नहीं आ रहा रीडिंग, ठीक है। तो मैं दूसरा बोर्ड में आपको चेक कराता हूँ, एंड्रॉयड के बोर्ड में। तो ये देखिए, ये हमारा डायोड, ये देख लीजिए, डायोड कुछ इस टाइप का आपको दिखेगा। और भी मैं बोर्ड में दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, ये भी है डायोड आपका, ये भी है डायोड, और ये देखिए वाइब्रेटर सेक्शन, ये भी है आपका डायोड। तो मैं पिक भी दिखा दे रहा हूँ साइड साइड में। तो ये देखिए, उसके बाद मैं दिखाता हूँ, इसको मैं चेक करा दे रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए, हमने यहाँ टच किया, ये देखिए कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है।
ये देखिए कुछ भी रीडिंग नहीं आया यहाँ पे। उसके बाद हम वायर को पलट के चेक करते हैं। ये देखिए friend, हमारा रीडिंग कितना आया आप देख पा रहे होंगे। तो friend ऐसे ही आप लोग चेक कीजिए और हमें बताइएगा जो चीज़ मिस हो रहा हो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और जो चीज़ आपको जानकारी मिलता हो तो वो भी कमेंट कीजिएगा ताकि हमें भी पता चले कि मैं जो बताता हूँ सही होता है या गलत होता है, उसका भी हमें पता चलेगा और मैं आगे सुधार करूँगा आप लोगों के लिए। तो thanks for watching friend, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।